दोस्तों कैसे हो, क्या हाल चाल है। मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था जहां पर मैंने कहा था कि भाई लोगों कोई सवाल है तो कमेंट में पूछो, मैं उसका आंसर दूंगा वीडियो में। और बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछे, मुझे नहीं लगा था कि इतने लोग सवाल पूछेंगे, लेकिन ये सब आपका प्यार और आपका भरोसा है मुझ पर कि भाई आप मुझे इस लायक समझते हैं कि आपके कुछ सवालों के जवाब मैं दे सकता हूँ। अब इससे पहले कि मैं इमोशनल होकर रोना स्टार्ट कर दूं, हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो सवाल हमारे एक भाई ने पूछा है वो ये है कि भाई आप टेक के साथ गेमिंग क्यों नहीं करते। मुझे ऐसा लगता है कि भाई मुझसे ये कहना चाहते हैं कि आप टेक चैनल तो चलाते हैं, उसके साथ एक gaming channel क्यों नहीं बनाते। तो देखो पर्सनली मुझे gaming channel में कोई इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, गेमिंग करना पसंद है, लेकिन gaming channel मैं शायद ना बनाऊं। लेकिन मेरे दिमाग में एक चल रहा है बहुत टाइम से कि मैं आगे जाकर गेमिंग टेस्ट का एक चैनल बनाऊंगा, जहां पर मैं मतलब इस चैनल पे स्मार्टफोन रिव्यूज करूंगा, उन्हीं स्मार्टफोन की गेमिंग टेस्ट करूंगा और वो अपलोड करूंगा उस सेकेंड चैनल पे। तो अगर आपका सपोर्ट इसी तरह बना रहा तो होपफुली वो चैनल भी बहुत जल्दी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हेलो ब्रो, आपको टेक के बारे में इतना नॉलेज कैसे है? तो इसके ऊपर मैं ये कहना चाहूंगा कि आपका किस फील्ड में किस चीज में इंटरेस्ट है, पैशन है, तो उस चीज में अगर वो चीज अगर आपको पता चलती है और आप उस चीज को, उस फील्ड को और बेहतर जानने की कोशिश कर रहे हो, तो मुझे लगता है कि उस चीज में आपको एक्सपर्ट बनने से कोई नहीं रोक सकता। अब टेक के बारे में जानने के लिए मैं बहुत सारे चैनल्स को फॉलो करता हूँ, बहुत सारे आर्टिकल पढ़ता हूँ, तो मैं उस पर क्वेश्चन करता हूँ और जब आप क्वेश्चन करते हो तो आप समय के साथ साथ और बेहतर होते जाते हो उस चीज में। इसके ऊपर तो अलग से वीडियो बन सकता है, लेकिन हमें ये वीडियो छोटा रखना है और बहुत सारे और भी सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हेलो ब्रो, Redmi K50 और Poco X5 Pro में कौन सा डिवाइस गेमिंग के लिए बेस्ट है? तो अगर इन दोनों में से किसी एक को पिक करना है तो Redmi K50 है भाई, उसकी परफॉर्मेंस से मैच नहीं कर सकता जो Poco X5 Pro है। नेक्स्ट सवाल हमारे एक भाई ने पूछा जो कि थोड़ा पर्सनल है, where do you see yourself in the next 5 years? तो भाई का सवाल है कि अगले 5 साल में मैं अपने आप को कहाँ देखता हूँ। तो देखो वेल्थ और अगर सक्सेस की बात है तो वहां पर मेरे एक्सपेक्टेशन है कुछ, लेकिन मैं उसके अलावा ये चाहता हूं कि अभी जो मुझसे लोग जुड़े हुए हैं मेरे चैनल पे और जो लोग अगले 5 साल में जुड़ेंगे, तो आप सबका भरोसा मुझ पर बना रहे और मैं उसको बनाए रख पाऊं, वो भरोसा कभी ना टूटे, ये मैं चाहता हूं। और उसके अलावा हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि वो अपने माँ बाप के कुछ सपने पूरे करे, तो वो एक चीज है मैं चाहता हूं अगले 5 साल में मैं कर पाऊं। नेक्स्ट कमेंट पे चलते हैं। एक भाई ने एक कमेंट में 2 सवाल पूछे। हेलो ब्रदर, पहला सवाल है उनका कि क्या तेरा कॉलेज चल रहा है? तो देखो भाई कॉलेज वगैरह तो खत्म हो चुका है मेरा। और नेक्स्ट सवाल है भाई का, what is your qualification?
कहाँ तक पढ़े हैं आप?
दोपहर तक।
नहीं, दोपहर तक नहीं पढ़ा मैं, कभी हम बीएससी के स्टूडेंट रह चुके हैं। अगला सवाल ये भी थोड़ा पर्सनल है, आपकी रियल लाइफ अचीवमेंट क्या है? अब अगर अचीवमेंट की बात करें तो देखो जब मैंने 2017 में यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था उस टाइम पे शायद मेरी इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी और मैं इतना उस टाइम पे मतलब सीरियस नहीं था यूट्यूब को लेकर, लेकिन जब मैंने 2020 में स्टार्ट किया था तब मुझे नहीं लगा था कि मुझे एक ऐसी ऑडियंस मिलेगी जो कि मुझसे इतना बेहतर कनेक्ट करेगी, जो इतना सपोर्ट दिखाएगी, और जो आपका प्यार मिल रहा है ना, जो सपोर्ट मिल रहा है वो देखकर मुझे बहुत मतलब स्पेशल फील होता है। कभी कभी ऐसा लगता है कि यार सच में मतलब लोग इस तरह से मुझे सपोर्ट करते, प्यार दिखाते हैं। कमेंट में मैं आपके सारे कमेंट पढ़ता हूँ, तो मेरे लिए वो सबसे बड़ी अचीवमेंट है। इसके बाद एक और भाई है जिन्होंने एक से ज़्यादा सवाल पूछे, उसमें से सबसे पहला सवाल है कि मैं कौन सा मोबाइल यूज़ करता हूँ। तो मैंने इससे पहले बताया Realme X2 use करता हूँ, क्योंकि मुझे अभी तक बदलने का कोई ऐसा मतलब रीज़न लगा नहीं, तो ये भी चल रहा है ठीक से, तो इसी को यूज़ कर रहा हूँ। और नेक्स्ट सवाल है कि मेरा पहला यूट्यूब चैनल कौन सा था। तो मैंने 2017 में यूट्यूब जर्नी स्टार्ट की थी। उस टाइम पर मेरा पहला चैनल था वो फिटनेस को लेकर था। अब मुझे देखकर ये मत बोलना कि भाई कहाँ है तेरी फिटनेस और तू फिटनेस का चैनल बना रहा है। तो उस चैनल पे मैं फिटनेस के टिप्स नहीं देता था। मेरे पास एक बंदा था, मतलब मेरे साथ जो काम करता था, वो थोड़ा फिटनेस फ्रिक था, तो उसके वीडियोस को मैं शूट करता था और एडिट मैं करता था, दोनों ने मिलकर बनाया था चैनल। वो था पहला चैनल। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की बात करते हैं। तो अगला सवाल है कि Poco X6 Pro India launch date please reply me, और साथ में हार्ट इमोजी, मेरी तरफ से भी आप सबको एक हार्ट। तो जो Poco X6 Pro की लॉन्च डेट जो स्पेक्यूलेट की जा रही है, जो एक्सपेक्ट की जा रही है, वो है जनवरी का लास्ट वीक, जब वो ग्लोबली लॉन्च होगा और साथ में इंडिया में भी लॉन्च हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, भाई आप मुझे थोड़ा एडिटिंग के बारे में थोड़ा बताओ, आप कैसे करते हो मतलब एडिटिंग और कहाँ रहते हो। मुझे टेक गैजेट की इंफॉर्मेशन है बट एडिटिंग थोड़ी वीक है, हेल्प करो प्लीज। अब इस एक कमेंट में बहुत सारे क्वेश्चन मिक्स है। पहला जो मैं कहाँ रहता हूँ तो उसके बारे में मैंने पिछले Q&A में बताया था, उससे पहले वाले में बताया था, अगर आप जानना चाहते हो तो वो वीडियो देख लो। उसके अलावा अगर आपको टेक में गैजेट्स में नॉलेज है और आपको एडिटिंग नहीं आती, तो जब मैंने स्टार्ट किया था तब मुझे कहाँ आती थी। जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था उस टाइम पे काइन मास्टर मैंने पहली बार अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया था, तब मुझे कुछ भी नहीं पता था काइन मास्टर और एडिटिंग के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था। तो मैंने धीरे धीरे करके खुद से सीखा। इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियोज़ है, आप भी देख सकते हो यूट्यूब पे फ्री में, तो वहाँ से भी मैंने अपने एडिटिंग स्किल को इम्प्रूव किया। अभी प्रीमियर प्रो भी सीख रहा था, तो वो भी मुझे नहीं आता ना, तो मैं इंटरनेट पे देख रहा हूँ। अगर आप कोई चीज़ सीखना चाहते हो तो आपको कोई नहीं रोक सकता वो चीज़ सीखने से। नेक्स्ट एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, क्रिसमस गिव अवे कब करोगे फॉर your supporters. देखो गिव अवे करने का मेरा भी मन बहुत करता है, लेकिन इस टाइम पे ना मतलब यूट्यूब से उतनी अर्निंग हो नहीं रही, जितनी अर्निंग हो रही है उससे मैं अपना खर्चा ही मतलब एडजस्ट करके चला रहा हूँ। और जब थोड़ी अर्निंग और बढ़ जाएगी तो डेफिनेटली मैं कुछ गिव अवे करूँगा।
उसके बारे में आपको मैं आगे बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Realme 9 SE phone अच्छा है या फिर Realme 9 Pro? देखो वैसे तो दोनों भी फोन अपने टाइम पे बहुत सही थे। Realme 9 Pro एक कंप्लीट पैकेज था, मतलब सारी चीजें बैलेंस में मिलती थी, डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, कैमरा। उसके बाद जो Realme 9 SE है वो भाई परफॉर्मेंस को बढ़िया टारगेट करता था, मतलब 20,000 के नीचे उस टाइम पे ऐसा कोई फोन नहीं था जो Snapdragon 778G या फिर उसके आसपास के प्रोसेसर के साथ आ रहा था। उसके बाद Dimensity 920 वगैरह आए। तो दोनों भी सही फोन है, लेकिन अभी थोड़े पुराने हो चुके हैं, मुझे लगता है कि उनको खरीदना उतना सेंस नहीं बनता। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। एक भाई ने बहुत ही बड़ा कमेंट लिखा है, भाई मैं आपसे कल पूछा था कि आज के टाइम पे Realme 9 SE खरीद सकता हूं, मैं 4 घंटे गेमिंग करता हूं, या इससे भी अच्छा फ़ोन है आज के टाइम पे, कम से कम 4 साल चल जाए, क्योंकि दोबारा फ़ोन नहीं मिलने वाला और मेरी औकात है अंडर 20 की। ये औकात औकात मत बोला करो भाई, ऐसे खुद को कम मत समझो। और 20,000 आप फ़ोन के लिए खर्च कर पा रहे हो, ये भी कोई छोटी रकम नहीं है। कोई बेस्ट फ़ोन बता दो गेमिंग के लिए, प्लीज़ रिप्लाई। तो रिप्लाई तो मैं अभी करूंगा। देखो 20,000 के नीचे ना बहुत कम ऑप्शन है और गेमिंग फ़ोन 20,000 के नीचे होते नहीं। मैंने ऑलरेडी बहुत बार वीडियो में बोला है कि हम बात करते हैं गेमिंग फ़ोन ऐसे करके, लेकिन वो गेमिंग के लिए अच्छे होते हैं ना कि गेमिंग फ़ोन होते हैं। तो 20,000 के नीचे देखो Realme 9 SE उसको साइड में ही कर दो। उसके अलावा अगर आप कोई फ़ोन खरीदना चाहते हो तो देखो लावा अग्नि 2 है, वो उसमें भी थोड़ी अच्छी गेमिंग हो जाएगी। उसके बाद poco X5 Pro है, और जो poco X5 Pro का ब्लू वेरिएंट है ना वो फ्लिपकार्ट पे 17,000 का मिल रहा है, अभी मिल रहा है, आगे का पता नहीं, अगर आप वीडियो जल्दी देखते हो तो शायद आपको मिल जाए वो। एक था काफी बढ़िया ऑप्शन था Infinix GT 10 Pro, लेकिन वो भी 20,000 के ऊपर चला गया। लेकिन उसी के जैसा Tecno Camon 20 Pro भी स्मार्टफोन मिलता है, तो इनमें से कोई एक देख सकते हो। दो और सेम सवाल आया कि मैं कहाँ रहता हूँ, कहाँ से हूँ, तो उसके बारे में मैंने जैसे कि कहा कि पिछले वीडियो में बताया था, तो वो वीडियो आप देख सकते हो। लेकिन इसके बाद का सवाल बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत सारे लोगों को इंटरेस्ट रहता है ऐसे सवाल में कि गर्लफ्रेंड है कि नहीं। जब मैं भी एक क्रिएटर नहीं था, व्यूअर था, तब मैं भी सोचता था कि भाई इस क्रिएटर की गर्लफ्रेंड है या नहीं है, और पूछने का मन करता था लेकिन कभी पूछा नहीं। लेकिन अगर किसी के Q&A में सवाल आता था तो मैं बहुत इंटरेस्ट से सुनता था कि भाई देखते क्या बताता है, तो उनसे मैं एक्सपेक्ट करता था कि वो सच सच बताए, झूठ ना बोले। तो आप भी मुझसे एक्सपेक्ट करते हो, तो मैं सच बताता हूं कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है फिलहाल। तो अगर आगे बनती है तो मैं डेफिनेटली बताऊंगा, शायद उसका नाम, उसका फेस रिवील आपके सामने ना करूं, लेकिन ये तो बता दूंगा कि है या फिर नहीं है, अभी के टाइम पे तो नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक भाई ने पूछा है मेरे अर्निंग के बारे में, मंथली अर्निंग रिवील करो YT studio का स्क्रीनशॉट के साथ प्रूफ के लिए। और एक बात, YouTube इससे कोई चैनल डिलीट नहीं करता, इस टाइप के वीडियो में व्यूज भी ज़्यादा आते हैं, अच्छे सब्सक्राइबर मिलेंगे तुम्हें। हाँ, ये बात मुझे पता है और ये बहुत बड़ा मिथ है कि लोग, बहुत सारे क्रिएटर बोलते हैं कि अगर अर्निंग शो करेंगे YT studio की स्क्रीनशॉट वगैरह या फिर सीधा दिखा देंगे तो वो YouTube के गाइडलाइन के खिलाफ है। तो ऐसा कोई गाइडलाइन में लिखा नहीं है, बहुत सारे लोग रिवील करते हो, मैंने भी किया है। मेरा जो दूसरा चैनल है अभी जिस पे मैं कार्स के वीडियो अपलोड करता हूँ, उससे पहले मैं उसको वो YouTube के टिप्स का चैनल था, वो वहाँ पर मैंने बहुत बार रिवील किया है और इस चैनल पे भी बताया था, लेकिन अभी दिखा देता हूँ, यहाँ पे स्क्रीन पे देख लो कि महीने की इतनी अर्निंग होती है मेरी। नेक्स्ट सवाल पूछा एक भाई ने कि iQOO 12 Flipkart में क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि वो Amazon पे। अभी लास्ट एक सवाल बचा है, उसको लेते हैं और इस वीडियो को खत्म करते हैं। भाई प्लीज मुझे Redmi 12 5G gift कर दो, प्लीज प्लीज प्लीज, मैं गरीब हूँ।
इधर जहर खाने का पैसा नहीं है तो जा रे जा।
राजू यार तू खुद सोच।
जा।
जितने भी सवाल मुझे कम्युनिटी पोस्ट के नीचे दिखाई दिए मैंने सारे पिक कर लिए, लेकिन अभी भी किसी के मन में कोई सवाल है और वो पूछना चाहता है तो वो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा वहां पर आपके सवाल का जवाब देने की। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।